दोस्तों, yes bank की बात करें तो काफ़ी दिनों के बाद आज ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। स्टॉक 24 को फिर क्रॉस कर गया। इससे एक बात समझ में आ रही है कि स्टॉक 23 के नीचे जाने की संभावना काफ़ी कम है। पिछले दो दिनों की भारी गिरावट में भी स्टॉक 23 के नीचे नहीं गया। अब इसके बीच में एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जैसे कि आपको पता ही होगा yes bank में प्रमोटर की तलाश की जा रही है और कुछ विदेशी जो बड़े बैंक है वो इसमें इंटरेस्टेड थे, लेकिन उसमें से जापान की एक बैंक ने हाथ पीछे खींच लिए। लेकिन उसके बीच में SBI की तरफ से भी एक बड़ा बयान निकल कर आया है, जिसके कुछ मायने निकल रहे हैं, जिसको इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। वैसे yes bank की जो करंट शेयर प्राइस है वो तो काफ़ी कम लग रही है, क्योंकि इसका बिजनेस काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। पिछले दो तीन सालों में इसने बहुत कुछ अचीव किया है। डिजिटल ट्रांजेक्शन में बड़ी बड़ी बैंकों को पछाड़ के अपनी नंबर वन पोजीशन हासिल किया। ऐसे में क्या इस समय हमें खरीदारी करनी चाहिए, जो बड़ी डील हो रही है वो क्या इशारा करिए, समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज के कारोबार की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 23.89 पर, क्लोजिंग थी कल की 23.25 के आसपास। इंट्राडे में 23.39 का लो भी बना, यानी निचले लेवल तक स्टॉक गया, लेकिन कल के लेवल से ऊपर ही रहा। इसका मतलब इस स्टॉक के अंदर आज गिरावट yes bank में बिल्कुल नहीं हुई, लेकिन जो हाई बना वो 24.15 का है। और सबसे जो अच्छी बात है कि क्लोजिंग ऊपर की तरफ ही रही है 24.14 पर 3.83% की तेज़ी के साथ। ये अच्छी बात है कि बाजार क्लोज होने के समय स्टॉक ऊपर की तरफ था। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो काफ़ी दिनों से सीमित दायरे में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। बाईस जुलाई को स्टॉक 25 के आसपास इसने पॉजिटिव क्लोजिंग दी थी। उसके बाद तीन दिन तक लगातार इसमें निगेटिव क्लोजिंग हमने देखी है, तेईस जुलाई, चौबीस जुलाई और पच्चीस जुलाई को। और स्टॉक देखते हो कि जो 25.67 के आसपास था वो 24.62 के आसपास आ गया, लगभग एक रुपये की यहाँ पे गिरावट देखने को मिली। फिर 26 जुलाई को इसने पॉजिटिव क्लोजिंग दी, स्टॉक 25 तक पहुंचता हुआ दिखाई देगा और इंट्राडे में 25 को इसने क्रॉस भी किया। उनतीस जुलाई को स्टॉक में फिर गिरावट देखने को मिली, लेकिन उसके बाद 30 जुलाई और 31 जुलाई दो दिन इसने हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी और स्टॉक 27 तक चला गया। शानदार इसने तेजी बताई और उसके बाद एक अगस्त से फिर इसमें माहौल गिरा और पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में जो स्टॉक 27 के आसपास था वो कल 23 तक आ गया, यानी लगभग चार रुपये की भारी भरकम गिरावट हुई। लेकिन आज इसने एक शानदार बाउंस बैक दिया, स्टॉक फिर से 24 को क्रॉस कर गया। लग रहा है कि स्टॉक इस बार कुछ बेहतर प्रदर्शन करेगा। वॉल्यूम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 32 करोड़ का वॉल्यूम था, 10 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 37 करोड़ का वॉल्यूम था, 13 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और कल 21 करोड़ का वॉल्यूम था, सामने 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और आज 17 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ। पूरे बाज़ार में वॉल्यूम के मामले में नंबर तीन पे था yes bank, तो भारी वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, yes bank को खरीदने की जो रेस थी उसमें से जापान की एक कंपनी बाहर हो चुकी है। तो कभी देख लो कि प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा यानी चौथे नंबर का ये बैंक हुआ करता था, टॉप फाइव में शामिल था, लेकिन राणा कपूर की कुछ नीतियों की वजह से yes bank डूब गई। और अंत में आप देखें तो आरबीआई ने इसको SBI के हाथों फिर से कमान सौंप के इसको खड़ा किया। अभी इस जो SBI वगैरह की जो स्टेक है उसको कम करने की कोशिश की जा रही है और इसके लिए नए प्रमोटर को तलाशा जा रहा है, लेकिन जापान की एक कंपनी इस रेस से अब बाहर हो चुकी है। तो देख सकते हो कि yes bank अपनी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के माध्यम से हमेशा चर्चा में रहता था और देख सकते हो कि इतना ही देश का चौथा सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक बन गया था। 2020 में भयानक वित्तीय संकट आया और बैंक डूबने की कगार पे पहुंच गया। देश के सबसे बड़े बैंक SBI ने yes bank को संभाल लिया। तब से इसका जो वित्तीय प्रदर्शन है लगातार सुधर रहा है। इस बीच में कई इंटरनेशनल कंपनियों ने yes bank में हिस्सेदारी खरीदने की इच्छा जताई, लेकिन अब जापान की एक बड़ी फाइनेंशियल कंपनी ने खुद को इस रेस से बाहर कर दिया है। तो जापान की फाइनेंशियल जॉइंट मिजो ने yes bank में बड़ी हिस्सेदारी खरीदने का प्लान बनाया था, लेकिन अब उसने खुद को इस प्रक्रिया से अलग कर लिया है। अब yes bank को खरीदने की रेस में सुमिटोमो मित्सुबिशी बैंक कॉरपोरेशन, ये जापान की एक बड़ी बैंक है, और एमिरेट्स एनबीडी जो यूएई की कंपनी है, ये फ़िलहाल दो रेस में अभी बनी हुई है। फिलहाल बाजार में बांटे गए लोन एसेट के हिसाब से देखें तो yes bank अब भी देश का छठवां सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है। यानी इतनी बड़ी गिरावट हुई, इतना सब कुछ माहौल बिगड़ने के बाद भी फिर से अपनी पोजीशन छठे पे लेके आया yes bank, ये बहुत बड़ी बात है। यानी प्राइवेट सेक्टर की छठी बैंक है इस समय। और बर्बादी को करीब से देखने में लगभग चार साल के बाद उसने एक नए मालिक की तलाश शुरू है। yes bank का मार्केट कैप इस समय seventy three thousand twenty point six seven crore के आसपास है। yes bank के कई साझेदार कुल मिलाकर फिफ्टी वन परसेंट की हिस्सेदारी बेचना चाहते हैं। अगर सब कुछ ठीक रहा तो बैंकिंग सेक्टर के इतिहास में यह सबसे बड़ा मर्जर और एक्विजिशन डील होगी। तो संकट के समय डूबने से बचाने के लिए SBI ने बड़ी हिस्सेदारी खरीदी। अभी yes bank में SBI की 23.99 परसेंट की हिस्सेदारी है। इसके अलावा LIC, HDFC bank, ICICI bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank के अलावा कार्लाइल और एडवेंट के पास भी 1.4 परसेंट की स्टेक है। तो एक से चार प्रतिशत की हिस्सेदारी वाली ये सभी इनके अंदर काफ़ी बड़ा निवेश है। और yes bank ने अपनी 51 परसेंट की हिस्सेदारी बेचने का प्लान बनाया था, लेकिन ईटी नाउ की जो खबर के मुताबिक देखें तो SBI ने साफ किया है कि वो बैंक में अपनी हिस्सेदारी बेचने नहीं जा रहे। यानी फ़िलहाल SBI अपनी हिस्सेदारी नहीं बेचेगा, ये बात निकल के आ रही है ईटी के माध्यम से। तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी फ़िलहाल जो फैसला है वो टलता हुआ दिखाई दे रहा है। सरकार अभी फ़िलहाल अभी बहुत ज़्यादा इस समय घाई नहीं कर रही है। आने वाले समय मामला देख के फिर रास्ते तलाशे जाएंगे। तो ये जो बड़ी खबर ने एक माहौल पॉजिटिव किया कि फ़िलहाल SBI बनी रहेगी yes bank के अंदर, अभी फ़िलहाल वो अपनी हिस्सेदारी नहीं बेचने जा रहे हैं।
इस समय करंट लेवल पे देखें तो yes bank के पास 2.66 लाख करोड़ रुपए का डिपॉजिट है और 1250 करोड़ रुपए से ज़्यादा के प्रॉफिट पे इस समय कंपनी है। तो इसका जो ग्रॉस एनपीए वो भी दो प्रतिशत नीचे। तो ये क्लियरली दिख रहा है कि yes bank की सेहत में ज़बरदस्त सुधार हुआ है और इसी वजह से आने वाले समय yes bank में प्रॉब्लम की संभावना कम दिख रही है। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ जिसकी वजह से ये पूरा पॉजिटिव माहौल बना। तो सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर twenty three point five five की प्राइस से ten lakh thirty four thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी हुई और उसके बाद दस बजकर सत्ताईस मिनट पर twenty three point five two की प्राइस से टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो उसके बाद बारह बजकर दो मिनट पर twenty three point seven two की प्राइस से यहाँ पे टेन लाख शेयरों की एक खरीदारी और हुई। तो फिर बारह बजकर तेरह मिनट पर twenty three point seven zero की प्राइस से टेन लाख शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद दो बजकर सात मिनट पर twenty three point nine zero की प्राइस से फोर्टीन लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो फिर दो बजकर सैंतीस मिनट पर ट्वेंटी फोर की प्राइस से ten lakh fifty nine thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी और हुई। तो ये क्लियरली आप देख सकते हो कि आज जो डील हुई है उसमें बिकवाली की डील मात्र एक है, बाकी सारी की सारी खरीदारी की डील है। इसका मतलब ये हो गया कि जो बड़े फंड हाउस है, चाहे वो एफ I हो या फिर डी I, जम के खरीदारी शुरू कर चुके हैं yes bank में और आने वाले समय यह एक इसके लिए पॉजिटिव ट्रिगर साबित होगा। अभी फिलहाल yes bank के लिए जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है ब्रोकरेज हाउस और मार्केट एक्सपर्ट, जो लगातार लोगों को भ्रमित कर दे। अब आप ये भी देख ही सकते हो कि फिलहाल कोई भी एनालिसिस में स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल नहीं दे रहा है, जीरो है। बाय की रिकमेंडेशन भी इसमें कोई नहीं कर रहा है, सिर्फ दो एनालिस्ट है जो इसमें होल्ड की रेटिंग दे रहे हैं, लेकिन एक महीने पहले वो भी तीन थे, उसमें एक कम हो गया। तो फिलहाल सिर्फ दो एनालिस्ट है जो इसमें होल्ड की रेटिंग दे रहे हैं, लेकिन सेल की रेटिंग देने वाले तीन एनालिस्ट है जो लगातार बने हुए पिछले एक महीने के हिसाब से, और स्ट्रॉन्ग सेल की रेटिंग देने वाले सात है, जो बहुत बड़ी बात है। इससे पहले एक महीने पहले वो छः थे, तो सात और तीन मिला के देखें तो दस अभी एनालिस्ट है वो मार्केट में जो yes bank से निकलने की सलाह दे रहे हैं और होल्ड की रेटिंग देने वाले सिर्फ यहाँ पे दो है। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि ये जो एनालिसिस में आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज भी है, कोटक महिंद्रा बैंक भी है, जिन्होंने खुद yes bank में निवेश किया हुआ है, वो अपना इन्वेस्टमेंट नहीं बेच रहे, जबकि छूट मिली हुई है क्योंकि लॉक इन पीरियड खुल चुका है, वो चाहे तो बेच सकते हैं, वो बेचते नहीं है, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर को कहते हैं कि आपको बेचना चाहिए। पूरी तरह से आप समझ सकते हो कि ये गेम चल रहा है जिसमें रिटेल इन्वेस्टर फंस रहे हैं। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है, 81% बाय की कॉल है, 13% सेल की कॉल है और 6% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि 100 में से करीब 94% लोग इसको लेना पसंद करें, यानी लोगों का रुझान पॉजिटिव बना हुआ है स्टॉक को लेकर। तो ऐसे में ज़्यादा डरने की बात नहीं है, आने वाले समय yes bank आपको बेहतर प्रदर्शन करता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.